आप देख रहे हैं MPCG Express News अगर आप हमारी खवरें YouTube पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें और Facebook पेज पर देख रहे हैं तो लाइक करें हत्याकांड का चौथा आरोपी चड़ा पुलिस के हत्थे पुलिस ठाना जबेरा की सिंग्रामपूर चौकु में हुए एक जून मंगलवार को टग्रा मोहल्णा में हुए आदिवाजी युवाग घंत्याकांड के मामले में चौथे आरोपी को पुलिस ने सिंग्रामपूर गुबरा के जंगल से गिरफतार करने में सफलता प्राप्त की है यह आरोपी घटना के बाद से फरार था पुलिस द्वारत तीन आरोपी पहली गिरफतार करने आलाए में पेस किये गए थे जहां से उन्हें जेल भेज दिया गया था चौथा आरोपी घटना की आठ दिन बाद गिरफतार किया गया सिंग्रामपुर चौकी प्रभारी संजय सेंद्रुवे ने बताया पुलिस अधिक छके निर्देश पर पुलिस टी में बनाई गई थी और स्डी ओपी असोक चौरसिया की मारदर्सन में यह टी में लगतार तलासी अभियान चला रही थी आज उजियार्स हैं और पंचु हत्याकांडे के चौथे आरोपी रिसी तिवारी को गुबरा के पास जंगल से गरफतार कर लिया गया है खाना जोगे रहा है कि अबरातमाद दोस्तों चार बटे इकीज धारा तींचोड़ों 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 एवं एक्टर में फ्रारा रूपी रिसी तिवारी जो बिनांग वर्टक गटना से खरार था जिसी गरतारी के लिए प्रीमाद पुड़े से भिशक महो अबरा जल गरतारी मेरे स्क्राफ दिये गया थी जो आदेशनों साथ आरोपी गरतारी हर संबब रहाकर की लेगी है सर गरपतारी कहां पर हो भी है गरतारी आरोपी गांग उग्राक के पास ठेटों में मिला अबराता